राधे राधे। आइए आपको महाभारत के समय के एक ऐसे चरित्र के विषय में बताते हैं जिनको आज भी हम पूजते हैं। भीमसेन के पौत्र और घटोत्कच के पुत्र थे बार्बरिक। बार्बरिक के गुरु थे भगवान श्री कृष्ण। भगवान श्री कृष्ण की प्रेरणा से उन्होंने भगवान शिव और आदिशक्ति माँ की उपासना की, आराधना की। उनको वरदान में तीन ऐसे बाण मिले जो अजेय थे। उन बाणों के साथ उनको कभी भी पराजित नहीं किया जा सकता था। लेकिन उन्होंने अपनी माँ को यह वचन दिया था कि वे हमेशा हारने वाले पक्ष की ओर से ही युद्ध करेंगे। महाभारत के समय इस आशंका से कि बार्बरिक कौरवों की तरफ से युद्ध कर सकते हैं, भगवान श्री कृष्ण ने ब्राह्मण का रूप रख करके उनसे दान मांगा और उनके बाण की श्रेष्ठता सिद्ध करने को कहा। बार्बरिक ने एक बाण से एक वृक्ष के सारे पत्तों को छेद करके उन बाणों की श्रेष्ठता सिद्ध की, लेकिन बार्बरिक भगवान को पहचान गए थे, इसलिए उन्होंने उनको अपने असली रूप में आने को कहा। भगवान श्री कृष्ण स्वयं प्रकट हुए और उनसे वरदान मांगने को कहा। बार्बरिक ने कहा कि मैं अपने इस शीश से पूरे महाभारत का युद्ध देखूं। तो भगवान ने प्रसन्न होकर के कहा कि महाभारत का युद्ध तो तुम इस शीश से देखोगे ही, कलयुग में तुम्हें मेरे रूप में पूजा जाएगा। कलयुग में राजस्थान के सीकर क्षेत्र के पास खाटू शहर में वे स्वयं प्रकट हुए हैं शीश के रूप में और उन्हें खाटू श्याम के नाम से जाना जाता है। आज हम खाटू श्याम के नाम से उन्हें भगवान कृष्ण के रूप में पूजते हैं। राधे राधे।